नमस्कार उत्राखन साइंस एजुकेशन रिसर्ट सेंटर में आप सभी का स्वागत है। योसर्क राज्य में प्रध्योग्य की आधारित विज्ञान शिक्षा सुलब करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तक्नीकी युग में शिक्षा पद्धती में सम्यक बदलाव की आवशक्ता को ध्यान में रखते हुए। शिक्षा के सभी स्तरों तक ICT के समावेश से और विशेशग्यों के माध्यम से विक्सित इकंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि इकंटेंट एक मुल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कोशल एवं रचनात्मक्ता में वृध्धी करने में सहायक होगा। धन्यवाद। इस वीडियो में हम समझेंगे संगट क्या होता है। जो एक शक्तिशाली बन लगेगा वो कैसा लगेगा? वो बहुत ही अल्प समय के लिए लगेगा। अल्प समय मतलब बहुत ही जादा चोटे समय के लिए लगेगा। तो इस संगट के दोरान दो चीज़ें होंगी। एक तो पिंड की उर्जा में परिवर्तन होगा तथा उसके समवेग में परिवर्तन होगा। अब इसके लिए क्या उधारन हो सकता है? आपने यदि कभी स्नूकर या बिलियर्ड गेंदों के साथ खेला होगा तो उसमें क्या होता है? उसमें गेंदों के मध्य जब संगट होता है तो भौतिक संपर्क होता है यानि कि जो वो बौल होती है वो एक दूसरे को टच करती ह लेकिन यदि हम बात करें अलफा कर्ण की तो अलफा कर्ण वा किसी नाविक के मध्य संगट जब होता है जैसे कि रदर फोड के एक्सपरिमेंट में हुआ था तो उसमें क्या होता है? जो अलफा कर्ण वा नूकलियर यानि कि नाविक होगा उसके मध्य कोई भी संपर्क नह ठीक है तो ये बात आपको ध्यान रखनी है यह बहुत जबर इंपर्टन बात है अब हम समझेंगे संगट की अवस्थाएं यह कितने प्रकार की होती है और इनमें क्या क्या होता है? संगट की कुल तीन अवस्थाएं होती है पहली अवस्था होती है संगट के पूर्व, द इन दोनों अवस्थाओं में जो आवेग्य बल होता है वो शून्य होता है और जो बचीवी ये अवस्था है यानि संगट के दौरान इस अवस्था में जो आवेग्य बल होता है वो बहुत बड़े परिणाम के होते हैं अब जो ये आवेग या बल की मैं बात कर रही हूँ यही बल है जो वस्तु की गति को संचालित करते हैं मगर इस बल के परिमान को ग्यात नहीं किया जा सकता क्योंकि ये बहुत ही सोक्षम समय के लिए लगता है इसलिए हम यहाँ पर Newton का second law नहीं लगा सकते हैं चलिए बात करते हैं संगट में उर्जा वो समवेग सर्रक्षन की तो चलिए पहले बात करते हैं समवेग सर्रक्षन की तो समवेग सर्रक्षन में क्या होगा इसमें जो समवेग है वो संरक्षित रहता है इसका मतलब जो बायबल है वो शुन्य होता है यानि कि क्योंकि यहाँ पर momentum जो linear momentum है वो conserve रहता है इसलिए यहाँ पर क्या होगा जो external force होगा वो zero हो जाएगा ठीक है चलिए अब बात करते हैं उरजा सन्रक्षन की जाहिर सी बात है कि उर्जा सनरक्षन में जो उर्जा है वो सनरक्षित रहेगी ये जो दोनों नियम है ये भौतिकी के मूल नियम है जो किसी भी प्रकार के संगट पर लागू हो सकते हैं परंतो एक बात चापको ध्यान रखनी है, वो ये है कि ये गतिज उर्जा सनरक्षन के लिए लागू नहीं होते हैं, तो ये एक important बात है, गतिज उर्जा मतलब kinetic energy, चलिए अब पढ़ते हैं संगट के कितने प्रकार होते हैं, संगट कुल तीन प्रकार का होता है, पहला होता ह प्रत्यास्त संगट, दूसरा होता है अप्रत्यास्त संगट, और तीसरा होता है पून तह अप्रत्यास्त संगट, आईए हम समझते हैं इनमें क्या होता है, तो प्रत्यास्त संगट वे संगट है, यदि संगट के पूर्व वे संगट के पश्चात गतिज उर्जा समान रह तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम प्रत्यास्त संगट या फिर पून तह प्रत्यास्त संगट कहते हैं. अब हम इसके और भी कुछ गुण देख लेते हैं. आप कोई बात ध्यान रखना है कि प्रत्यास्त संगट में जो समवेख होगा वो संरक्षित रहेगा. जो कुल उर्जा होगी वो भी सनरक्षित रहेगी और यहाँ पर जो में चीज थी वो यही थी कि गतिज उर्जा सनरक्षित रहती है इसलिए मैंने यहाँ पर डबल टिक लगाया है इसके साथ साथ यांतरिक उर्जा किसी अन्य रूप में रूपांतरित नहीं होती है अब समस्ते हैं अप्रत्यास्त संगट को इसमें जो समवेग होता है वो संरक्षित रहता है किन्तु जो गतिज उर्जा है ये वाली वो संरक्षित नहीं रहती है तो यहाँ पर आपको यह बात ध्यान रखनी है कि इसमें जो गतिज उर्जा है वो संग्रशित नहीं रहती है अब समझते हैं पूर्णतह अप्रत्यास्त संगट को यहाँ पर क्या होता है देखिए यदि संगट के पश्चात दोनों पिंड आपस में चिपक कर समान विख से गति करें तो संगट पूर्णतह अप्रत्यास्त संगट कहलाता है इसके लिए अगर हम कोई उधारन लें तो जैसे कि बंदों की गोली को आप लकडी के किसी टुकडे पर दागे और गोली उसी में धस जाए और वहां से बाहर ना निकले या फिर आपकी कोई बॉल कीचर से भरे मिटी में या गीली मिटी पर गिर जाए और वो बॉल वहीं धस जाए तो वो किसके उधारन है वो पूनत अप्रत्यास्त संगट के उधारन है चली आप इसके कुछ गुण जान लेते हैं तो यहां पर भी जो संवेग होता है वो संगरशित ही रहता है कुल उर्जा यहां भी संगरशित रहती है यहां पर भी जो गतिज उर्जा है वो संगरशि नहीं रहती है ठीक है तो देखे यहाँ पर क्या हो रहा है समवेग सनरक्षित है यानि कि तीनों ही केस में समवेग तो सनरक्षित ही है कुल उर्जा सनरक्षित है तथा गतिज उर्जा सनरक्षित नहीं है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रत्यास्त में यहां पर जो यांत्रिक उर्जा है उसका कुछ अन्य या पून उर्जा अन्य उर्जा में रूपांतरित हो जाती है जो कि कहां पर नहीं हो रहा था यहां पर देखेंगे तो यहां पर जो यांत्रिक उर्जा थी वो किसी अन्य रूप में रूपांतरित नहीं हो रही थी जब जबकि पूनतह अप्रत्यास्त संगत में ऐसा हो रहा है कि वो या तो उसका कुछ अंज या फिर वो पून रूप से किसी अन्य उर्जा में रुपांतरित हो जा रही। यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान रखनी है कि यहाँ पर जो कुछ या सभी वल होते हैं वो असनरक्षित प्रकरती के होते हैं ठीक है तो आपने यहाँ पर देखा कि तीनों ही केस में क्या हो रहा था तीनों ही केस में जो समवेग है वो कैसा है सनरक्षित है ठीक है और कु कूलूर्जा भी सनरक्षित है, यहां पर भी कूलूर्जा सनरक्षित है, यहां पर भी और यहां पर भी मैंने लिखा नहीं है, पर वो बहुत ही understood है, ठिक EST भी mean बार जो आपको ध्यान रखनी है, वो क्या है, वो ये है कि देखिए, जो गतिजूर्जा है, आप देख सकते हैं प्रत्यास्त संगट में गति जूर्जा संरक्षित है, यहां पर संरक्षित नहीं है और यहां पर भी संरक्षित नहीं है ठीक है तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो संगट है उसके तीन प्रकार को समझ सकते हैं मैं उमीद करती हूँ कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा